हेलो दोस्तों, नमस्कार। GENESIS IAS में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम चर्चा करेंगे सामान्य अध्ययन चतुर्थ प्रश्न पत्र। वह प्रश्न पत्र जिसको लेकर प्रतियोगी समुदाय में तमाम तरह की भ्रम, आशंकाएँ और प्रश्न, क्वेश्चंस उठ रहे हैं मन में, क्या है। स्पेशली ये जो लोग यूपी पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं, सिर्फ उनके मन में ज़्यादा समस्याएँ हैं और यूपीएससी के भी नए विद्यार्थियों के लिए एक ये कौतूहल, एक ये कीन क्वेश्चन बना हुआ है कि आखिर क्या है, कैसा है सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र। तो दोस्तों, सबसे बड़ी बात तो ये है कि ये सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र चतुर्थ चतुर्थ प्रश्न पत्र पेपर फोर कुछ नया नहीं है, बहुत ही इजी है। वे छात्र जो जिज्ञासु प्रवृत्ति के हैं, जो नई चीज़ें जानना चाहते हैं, उनके लिए बिल्कुल इजी है। और यूपी पीसीएस में भी यही स्थिति है, आपको डरने घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। सामान्य अध्ययन में चतुर्थ प्रश्न पत्र इसलिए जोड़ा गया है कि प्रशासन शासन में नैतिक व्यक्तियों का अधिक से अधिक समावेश हो सके, अधिक से अधिक ऐसे लोग आ सकें, इसीलिए इसको नाम भी दिया गया है एथिक्स, इंटेग्रिटी, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। तो हम ये देखते हैं, बात करते हैं कि सामान्य अध्ययन की तैयारी, चतुर्थ प्रश्न पत्र की तैयारी किस तरह से इसमें किया जाए, ऐसा कौन सी रणनीति अपनाई जाए जिसमें हम अधिक से अधिक मार्क्स इसमें ला सकें। तो सबसे पहले मित्रों, सामान्य अध्ययन के इस प्रश्न पत्र में आप सिलेबस पर ध्यान दीजिए कि सिलेबस में, पाठ्यक्रम में क्या है, क्या ऐसा है जो हम पहले से जानते हैं, उसके बारे में थोड़ा बहुत सुने हैं, क्या नया है। सबसे जो इसमें मुख्य बात यह है कि नया, बिल्कुल नया कुछ भी नहीं है। जो लोग ग्रेजुएट हैं, पोस्ट ग्रेजुएट हैं, जीएस पढ़ रहे हैं पहले से, नया नहीं है। अब आइए सिलेबस पर एक दृष्टि डालते हैं। इसकी शुरुआत होती है नैतिकता और मानवीय व्यवहार से। नैतिकता और मानवीय व्यवहार, इसमें आपको पहले ये बताया पढ़ना है कि मानवीय गतिविधियों में नैतिकता का सार क्या है, नीति नैतिकता के निर्धारक तत्व क्या हैं, नैतिकता के डिफरेंस डायमेंशंस क्या हैं और निजी और सार्वजनिक संबंधों में नैतिकता का क्या स्थान है।
फिर इस नैतिकता को बढ़ाने के लिए मानवीय मूल्यों को बढ़ाना ज़रूरी है, तो इसमें महान नेताओं के जीवन से तमाम बातों को ग्रहण करना। और नैतिकता को बढ़ाने में एक बहुत बड़ा रोल होता है एटीट्यूड का, मनोवृत्ति का। मनोवृत्ति, एटीट्यूड, वह व्यवहार जो व्यक्ति अपने से अर्जित करता है और सीखता है अपने जीवन में, अपने विचारों को, अपने कैसे उसको कोई कार्य करना है, किसी कार्य को करने के प्रति उसका दृष्टिकोण, कुछ ऐसा ही एटीट्यूड होता है। तो इसमें देखिए अलग-अलग सारी चीज़ें बताई गई हैं। मनो सिविल सेवा के लिए किस तरह का एटीट्यूड होना चाहिए, ईमानदारी, निष्पक्षता, पक्षपात रहित सेवा, वस्तुपरकता, ऑब्जेक्टिविटी, जन सेवा के प्रति समर्पण, कमजोर वर्गों के प्रति संवेदना, सहिष्णुता और दया। फिर आगे हम अगर सिलेबस में देखें तो पेपर फोर के सिलेबस में एक ऑफिसर के अंदर इमोशनल इंटेलिजेंस भी होना चाहिए, भावनात्मक बुद्धि भी। तो ये भावनात्मक बुद्धि क्या है, इसका प्रशासन में क्या यूज हो सकता है, भारत और दुनिया के नैतिक विचारकों और दार्शनिकों का इसमें क्या योगदान है, ये सब इस टॉपिक में है। फिर लोक सेवा के मूल्य और लोक प्रशासन में नैतिकता कैसे बढ़ाई जाए, क्या समस्या आई है अभी भारत में, जैसे भ्रष्टाचार ये सब बढ़ गया है, तो नैतिकता की बातें की जा रही हैं, किस तरह से बढ़ाई जाए, कैसे इसको ज़्यादा से ज़्यादा प्रशासन में मजबूत किया जाए। और एक टर्म और है नैतिक मूल्य और कारपोरेट प्रशासन। कारपोरेट प्रशासन भी नैतिक मूल्य से जुड़ा हुआ टर्म है। और एक फिर अगला टॉपिक आता है शासन में ईमानदारी, प्रोबिटी इन गवर्नेंस, लोक सेवा की अवधारणा, प्रशासन ईमानदारी का दार्शनिक आधार, सरकार में सूचना साझा करना, पारदर्शिता, सूचना का अधिकार, ऐसे ऐसे ये सिलेबस है। आप सिलेबस देखिए। और दोस्तों सबसे बड़ी बात है सेक्शन ए को तैयार करने के लिए इन सारे टर्म्स को आप मेमोराइज करिए, समझिए, समझने का प्रयास करिए उसको। अभी मैं आगे बुक्स बताऊंगा कि कौन-कौन से बुक्स या नोट्स यूज़फुल हो सकते हैं, उन बुक्स को लेकर के और ये सारा सिलेबस और जो इसमें टर्म्स है, जो कॉन्सेप्ट्स है, उन बुक्स की सहायता से सारे टर्म्स का, कॉन्सेप्ट्स का अपना नोट्स बनाइए छोटा-छोटा, और उन नोट्स को मेमोराइज करने का, उसको समझने का भी प्रयास करिए कि कैसे उसको लिखना है अगर इसके बारे में कुछ पूछा जाता है। ये छोटा सिलेबस है। और सेक्शन बी जो इस सेक्शन में रहेगा, इस पेपर में रहेगा, सॉरी पेपर फोर में, वो उपर्युक्त विषय से संबंधित केस स्टडी। तो केस स्टडी बहुत ही एक प्रायोगिक टॉपिक है। इसको आप लगातार पेपर में पढ़ेंगे तो देखेंगे कि कैसे कैसे प्रशासकों के सामने प्रैक्टिकल बैरियर्स आ रही हैं। जैसे कि एक स्कूल में एक खास वर्ग के बच्चों ने एक खास वर्ग के दाई के द्वारा बनाए गए भोजन को खाने से मना कर दिया। तो वहाँ के जिलाधिकारी ने कैसे उसको टैकल किया, वो स्वयं सुबह आके खाना खाने लगे बच्चों का एमडीएम में। तो ये सब इस तरह से आप केस स्टडी देखिए। केस स्टडी में ये हमको देखना है कि निजी जीवन और सार्वजनिक जीवन में कैसे किस तरह का एक अंतर संबंध बनाया जाए, किन किन बातों को हम महत्व दें। तो इनको आप दिन प्रतिदिन की घटनाओं से प्रशासकों के समक्ष कैसे आ रही हैं, इनको आप न्यूज़पेपर से पढ़ते रहिए। इसके अलावा बहुत सारे केस स्टडी के क्वेश्चन को इमेजिन करिए और उनका उत्तर खुद से सोचिए और उनके उत्तर ऊपर ये जो बताए गए जो टर्म्स हैं उनके अकॉर्डिंग में होना चाहिए, उनके अकॉर्डेंस में होना चाहिए। तो दोस्तों इस तरह से देखें तो पेपर फोर कोई बहुत हार्ड नहीं है। एक बस महज ये लोगों के मन में बसा हुआ है कि ये नया है, ये है, वो है, ऐसा कुछ नहीं है। ये बहुत ही इजी है, बहुत इंटरेस्टिंग है और आप इसको पढ़ेंगे तो आपको आपके नॉलेज में जो इन्हांसमेंट होगा आपको खुद बहुत मज़ा आएगा। तो इसलिए दोस्तों पहले बुक्स, अब हम आगे बुक्स के बारे में बात करते हैं। तो जो इस समय हिंदी में जी सुब्बा राव और लेक्सिकॉन दोनों की किताबें बहुत अच्छी चल रही हैं। इसके अलावा जिन लोगों ने कहीं से कोई कोचिंग किया हो उनको भी साथ में रख के इनको एक मैच करके देख लें। तो दोस्तों ये मुख्य मुख्य बुक्स हैं और इसके अलावा मार्केट में कई टाइप की बुक आई हैं, जिसकी भाषा आपको समझ में आए, जिसकी भाषा इजी लगे वो आप देख सकते हैं। हम भी इसके बारे में आगे अभी कोर्स चलाएंगे तो उसमें सारी चीज़ें बताएंगे। तो दोस्तों ये रहा पेपर फोर का एक शॉर्टकट STRATEGY जिसके बारे में हम लोगों ने बात किया। धन्यवाद, नमस्कार।